पारत शाबरा ने बोला मुझसे शादी करोगे में कि वो शोड़ रही है उनकी ओजय भानुशाली कि हुई है बहस क्या है पूरा मामला मैं आपको बताऊंगी लेकिन आपने चानल को सबस्क्राइब नहीं किया तो सबसे पहले सब्सक्राइब कर लिजे मुझसे शादी करोग जल्दी खतम कर देंगे 13 हफतों का शो नहीं करेंगे लेकिन आज जो हमारे साथ स्नीक पीक शेयर किया गया है कुछ जलक शेयर की गई उसमें साफ पता चल रहा है कि पारस खुद क्या रहे हैं कि मुझे ये शो छोड़ना है उन्होंने कहा कि यहां जो लड़कियां है वो फेक हैं उनको देखकर डिप्रेशन आता है और इस पर उनकी बहस हुई है जैपानुशाली से पिछले हफते आपने देखा कि जैपानुशाली घर के अंदर आये थे शेयनाज और पारस से उन्होंने बात चीत की थी बहुत सारे मुद्दों पर इस बार वो आए हैं उन्होंने कहा है कि हमने सब से परस्नली बात की है one to one बात की है और सब का यह कहना है कंटेस्टेंट का कि प्रॉबलम आप दोनों में है यानि कि पारस और शेहनाज में है तो PARS कहते हैं, कि मुझे नहीं लग रही है ये लड़कियां सही, मुझे सभी फेक लग रही है और मुझे इनको देखकर डिप्रेशन आता है Jai Bar Afanushali साथ भोलते हैं, कि आप ये साधी बाते जो कर रहे हैं, ये वाहियाद बाते हैं आप ये बाते नहीं कर सकते, आप अपनी limit क्रॉस कर रहे हैं, क्योंकि पारस ने जिस language का इस्तिमाल किया, कि मुझे इनको देखके depression आता है, मुझे लड़किया फेक लग रही है, जैब अनुशाली को लगा कि ऐसी बाते जो है, ऐसी language का इस्तिमाल नहीं कर सकते हैं पारस, इ एक प्लान है, चीजों को जो है, शो में टर्न एंट विस्ट ऐसे लाए जा रहे हैं, ताकि जो है, लोग जादा इंटरस्टिड हो शो देखने के लिए, या फिर ये पूरा एडिक्टिड प्रोमो है, जैसे कि मुझे बास में भी देखा था, कि एडिक्टिड प्रोमो होते हैं, आपको लगता है कि पारस की लाइग्वेज सही थी, आपको लगता है कि ये पूरा एडिक्टिड प्रोमो होगा, क्योंकि मुझे ये लगता है कि शो अबरप्टली ऐसा बंद नहीं होगा, शायद इसको जो है छोटा कर दिया जाएगा, तेरा हफतों की जैगा, सब्सक्राइब करना मत भूलेगा